Hello dear parents, मेरा नाम Dr Rahul Chauhan है और मैं Manipal Hospital में एज ए Paediatrician के तौर पे काम कर रहा हूँ। आज मैं सभी पेरेंट्स को कुछ समर टिप्स के बारे में जानकारी देना चाहता हूँ जो मेरे ख्याल से वो आपके बच्चों के लिए एक ज़रूरी मैसेज होगा। आप देख रहे हैं गर्मियाँ पास आ रही हैं, बच्चों की वेकेशंस हैं। आमतौर पे सभी लोग पेरेंट्स बच्चों को लेकर बाहर घूमने के लिए निकलते हैं और बच्चे इस सीज़न में जनरली थोड़ा सा पानी के साथ ज़्यादा एंजॉय करते हैं, तो स्विमिंग पूल में जाना या कहीं और जाना, बोटिंग करना, ऐसी कुछ एक्टिविटीज़ ज़्यादा इन्वॉल्व रहती हैं। आ, समर के दिनों में ऐसा भी देखा गया है कि जनरली थोड़े से ड्रॉनिंग के केसेस भी ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो हमें ऐसे में चाहिए कि एज ए पेरेंट हम हमेशा बच्चों के साथ में रहें, उनको सुपरवाइज़ करते रहें और स्विमिंग पूल वगैरह में या पानी में देर तक खेल रहे हैं तो उनसे होने वाले कुछ इन्फेक्शन के लिए भी हमें ये ध्यान रखना होगा कि बच्चे अपने हेड पे एक कैप लगा के रखें जो उनके ईयर को कवर रखे और कुछ ग्लासेस लगा सकते हैं अपनी आँखों को बचाने के लिए। जैसे कि मैंने बताया गर्मियाँ आ रही हैं तो ऐसे में heat exhaustion के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं, बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होना, कभी-कभी बहुत ज़्यादा टायर्डनेस होना। तो आपको ध्यान रखना है कि बच्चे थोड़ा सा एक रेगुलर इंटरवल पे कुछ वाटर ब्रेक लेते रहें, बीच-बीच में पानी पीते रहें, अपने आप को थोड़ा सा रेस्ट देते रहें। तीसरा, अगर आप अपने बच्चों के साथ लॉन्ग ड्राइव पे जा रहे हैं, कार में हैं, तो ध्यान रखें कि एक सीट बेल्ट हमेशा रहनी चाहिए। दूसरा एक बहुत इंपॉर्टेंट है कि अपने बच्चों को कार में कभी भी अकेला ना छोड़ें, क्योंकि कार के अंदर जो टेम्परेचर होता है वो सडनली बहुत जल्दी राइज़ होता है, जो बच्चों के लिए हार्मफुल हो सकता है एज़ कंपेयर टू एडल्ट। इसका हमें ध्यान रखना होगा। सिंस आउटडोर एक्टिविटीज़ में बहुत बार ऐसा देखा गया है कि इंसेक्ट बाइट वगैरह भी बच्चों को होती रहती हैं, तो एज ए पेरेंट आप ध्यान रखें कि एक लूज़ क्लोथिंग, प्रॉपर क्लोथिंग हो जो उनके हाथ पैरों को कवर करके रखे, और आप इंसेक्ट रेपेलेंट्स होते हैं वो अपने बच्चों को अप्लाई कर सकते हैं। इन केस साइकिलिंग अगर कर रहे हैं तो अपने एक हेलमेट लगा करके रखें। साइकिलिंग छोटे बच्चे हैं तो उनको सुपरवाइज़ करने की ज़रूरत है। ये कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो हमें इस समर season में अपने बच्चों के लिए ध्यान रखना होगा। I think that is a small message to all the parents. If you have any queries, you can contact us. Thank you very much.